Bihar में BJP डर गई है। क्या वाकई बैकफुट पर आने की कोशिश BJP की तरफ से की जा रही है? ये सवाल इसलिए क्योंकि जिस तरीके से मुकेश सहनी ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए ये कह दिया कि वो एनडीए की बैठक का बहिष्कार करेंगे और वैसा ही हुआ, लेकिन इन सब के बीच जब दोपहर में मुलाकात होती है सहनी की मांझी से और उसके कुछ ही देर बाद shahnawaz hussain पहुंचते हैं उनके घर पर मुलाकात करने। अब ऐसे में इस मुलाकात को लेकर महज शिष्टाचार मुलाकात ही बताया जा रहा है, लेकिन इन सब के बीच जो बातें सामने आ रही है, जो तस्वीरें सामने आई पिछले कुछ दिनों में, ये साफ बयां कर रही है कि कहीं ना कहीं BJP अब बैकफुट पर आने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जो एनडीए की सरकार है अगर उसकी बात की जाए तो Bihar में जो उसका गणित है उससे यह स्पष्ट समझ में आता है कि सहनी एक मजबूत स्तंभ है Bihar के एनडीए सरकार की, और अगर वो नाराज होते हैं और साथ ही साथ मांझी भी नाराज हो जाते हैं तो Bihar में एनडीए की सरकार डगमगा जाएगी, इसकी नैया डोल जाएगी। लेकिन इन सब के बीच shahnawaz hussain के मुलाकात की कई सारे कयास, कई सारे मायने निकाले जा रहे हैं। ये भी कहा जा रहा है कि BJP बैकफुट पर आ गई और यही वजह है कि उन्होंने मुलाकात की मुकेश सहनी से। बता दें कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार के द्वारा, उनके प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा मुकेश सहनी को रोका गया, इतना ही नहीं उनके कार्यकर्ताओं को नजरबंद किया गया, फूलन देवी के शहादत दिवस को मनाने की तैयारी उनकी तरफ से की गई थी और उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर सबसे ज्यादा प्रमुखता से कोई Bihar के दलों में से सामने आया है तो वो है मुकेश सहनी। अब जैसे ही मुकेश सहनी हर वो जोर आजमाइश कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की किस्मत आजमाई जाए और उस रणभूमि में अपने आप को पूरी तरह से सामने लाकर अपने लिए जीत हासिल की जाए, तो इस सब के बीच में जब ये तस्वीर सामने आती है BJP की तरफ से, योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से उन्हें रोका जाता है और यही नाराजगी, यही बदला वो Bihar में निकालने की कोशिश कर रहे हैं। अब ऐसे में जब इन बातों को लेकर चर्चाएं जब चरम पर हो रही थी कि क्या वाकई Bihar में एनडीए की सरकार गिर जाएगी, क्या वाकई Bihar में सत्ता परिवर्तित हो जाएगी, ये सवाल जब लगातार Bihar के सियासी गलियारों में गूंज रहे थे, इसी बीच में शहनवाज उनसे मुलाकात करने पहुंचते हैं और खुद सहनी ने भी जब कल शाम चार साढ़े चार बजे के आसपास अपने आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया तो उस दौरान उन्होंने साफ कर दिया कि Bihar में एनडीए की सरकार तो नहीं गिरने जा रही, मैं इस्तीफा नहीं दूंगा क्योंकि मैं किसी दल का नेता नहीं बल्कि मेरी खुद अपनी एक पार्टी है। ऐसे में इस्तीफे की बात कहीं से सामने नहीं आती। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि Bihar में एनडीए की सरकार पूरे पांच सालों तक चलेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Bihar में मुख्यमंत्री के तौर पर सत्ता पर विराजमान रहेंगे। लेकिन इन सब के बीच जो तस्वीर सामने आई शहनवाज से मुकेश सहनी की मुलाकात की, तो ऐसे में ये बिल्कुल समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं BJP अब बैकफुट पर आ गई है और सहनी की नाराजगी को दूर करने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।